आउजबिल्लाहिमिन श्याइतान रौजीम बिसमिल्लाहिर रौप्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों उमीद है आप लोग खेरियत से होंगे और आपने जो मिट टम एक्जाम दिया है वो भी आपका खेर खेरियत से मेरे ख्याल में सब लोगों के ठीक ही हो गया होगा दोस्तों मिट टम एक्टिविटीज के बाद यह मेरी सफ्ट वीडियो है और आज की चु मेरी वीडियो है वो ISL 201 Islamic Studies की जो हमारी Assignment No.2 IUER उस हवाले से है दोस्तों हमारी इस Assignment में हमें एक requirement दी गई है और हमने उस requirement के अगेंस्ट उसका solution देना है requirement क्या है जी zakat is a significant Islamic system it is a mean source to establish social prosperity and economic stability in the Islamic society it ensure to achieve sustainable development in terms of circulation of wealth among Muslims as well as discretion the gap between the richer and the poor in the society अब हमें आगे requirement के हवाले से बताया गया है के you have to discuss social and economic effects of zakat at individual and collective level in the Islamic society के zakat का individual के उपर क्या effect है और इसका ultimately society के उपर क्या effect है यह हमने बताना है इसमें solution की तरह जब हम जाते हैं तो मैंने इसको दो हिसमें तक्सीम किया है the first one is the effects of an individual and the second part of this assignment is the effects of society और यह effect है हम विद रिकार्ड्स to the zakat part का रहे हैं first of all the effects on individual following are some effects of zakat on individual यह मैंने कुछ points लिके हैं इसमें almost 10 हैं तो आप इसमें से at least five कोई भी आप select कर लें और फिर अपने इसाब से उसकी आपने explanation देनी है इसमें first one है जी equality तो zakat का जो सबसे बड़ा main objective है that is equality between the individuals के लोगों के दर्म्यान जो है वो equality काइन करना है यह इसका first effect है second effect के है peace among individual के लोगों के दर्म्यान जो है एक अमन किसी साथ काइन करना है और यह इसका second objective भी हो सकता है और इसका effects भी है कि अगर आप लोग zakat देते रहेंगे तो जो गरीब तरह लोग हैं वो भी आपके अमीर हो जाएंगे और सारी जितनी भी individual है वो एक ही लेवल पर आ जाएंगे और उससे क्या होगा कि आपका peace among create होगा इसके बाद social justice है इनसाफ का भी यही तकाज़ा है कि हर आद्मी जो है उसको बराबरी के हकूप में ले और हर आद्मी के पास wealth है वो बराबर हो आगे social harmony है कि लोगों के दर्म्यान जो एक तर्मात है वो भी जकात से खतम हो जाती है वो कैसे खत्म होते हैhur अब जब लोग डिकिती करते हैं कोई रोबरी करते हैं कुछ औरी करते हैं तो उससे गया हता है जिस्मी house आप लोग प्रपर हर आद्मी अपनी अपनी जकात अदा करेगा तो उसका फाइदा क्या होगा कि लोगों के तरमियान जो हर्मनी है वो भी खटम हो जाएगी आगे नेक्स जो है ओबिडियन्स अफ लॉव ओबिडियन्स अफ लास है मुराद कि जो हमारा इसलामी कनून है वो भी इस बात की अपनी बीटियू के शादी है जो बंदा वकार देता है तो लोग यही कहतें के यह बड़ा नेक आद्मी है और यह टाइम पर जगात अदा करते है तो आप से कि जो अपनी परस्टनेलिटी है वो भी डिवेलब ओते है आप सेविंग अब जगात जो आदमी अदा करता है यह भी इसका ultimate effect हो सकता है on individual human brotherhood islami भाईचारी की सिजा पैदा होती है सारे भाई भाई है हम मुसल्मान हैं तो जब हम जकातरा करते हैं तो उससे एक human brotherhood की सिजा वो भी create होती है आगे circulation of wealth circulation of health से मराद कि जो पैसा है वो गर्दिश में रहता है बलके वो लोग जो है उसे आने वाले वक्त के लिए छुपा के या सखीतन दोसी नहीं करते हैं दोस्तों यह सारे कुछ दस मैंने points लिखके हैं जो जकात के हवाले से हैं और effects of individual एक इंफरादी तोर पे हैं आगे society के हवाले से लिखके हैं जी effects of of जकात on society उसमें भी मैंने चार पॉंट पॉंट लिखे हैं आप इसमें से सारे भी ले सकते हैं लेकिन आपने explanation अपनी देनी है आप इसमें से कुछ कम भी कर सकते हो और कुछ जयादा भी कर सकते हो यह क्या है जी इसमें जो फर्स्ट वाला पॉंट है फिनिश्ड इलिटरेसी फ्रम सोसाइटी जब आप जकात अदा करेंगे टाइम ली और जो लोग मतलब अपने बच्चों को नहीं पढ़ा सकते और उनके पास भी पैसा आता है तो वो भी अपने बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दे तो उससे जो आपकी इलिटरेसी है मतलब जो तालीम है उसको फरोग मिलेगा और इलिटरेसी जो है वो सोसाइटी से खतम हो जाएगी आगे है जी डिक्रीज क्राइम डेट स्रम सोसाइटी अब इसका एक एक सोसाइटी को परिये भी है कि जो आपका क्राइम डेट है जो टक of the society और society के अंदर जो एक्वेलिटी बराबरी की मतलब एक फिजा काईम हो जाएगी आगे नेक्स्ट जो है वो social justice in society है कि लोगों को इंसाफ के मैसर होगा इससे तो यह हमारा fourth number और last one जो मैंने लिखा है वो proper circulation of wealth in society है कि जो अमीर लोग है उनसे जो पैसा है वो circulate होके गरीबों तक जाएगा जो deserve करते हैं उन लोगों तक जाएगा और इसी तरह proper जो है wealth की circulation वो होती रहेगी यह सारे effects हैं जकात के on society दोस्ते हमारी इस assignment के अंदर हमें दो ही चीज़े required थी एक हमने effect बताना था individual के उपर एक हमने effect बताना था society के उपर with respect to the जकात वो मैंने दूनों अलग-अलग slide में है individual के हवाले से पहले 10 बियान के आप इसमें से 8 लें 10 लें 5 लें यह लिख लें और फिर आद नीचे उनकी explanation दे उसके बाद आपका effect on society बताना है इसमें से 3-4 वो लें आपने नीचे उनके detail देनी है और इस तरह आपकी assignment ISL 2001 के assignment जो 2 है वो आपकी solve हो जाएगी दोस्तों यह थी आपकी assignment ISL 2001 के हवाले से आप मेरे चैनल देखते रहिए सीखते रहिए मुफिन भाई के दुआओं में याद रख रिए मेरी website ज़रूर विजिट कीजिए इस पर मैंने final term के हवाले से काफी सारा material upload कर दिया और जिन बचों subject जो है वो uploaded नहीं है इनके final term के paper uploaded नहीं है तो मैं कुशिक करूंगा कभी दिन अडे वो paper upload कर दो if they are available in my database bank अगर वो मेरे database bank में available है thank you very much दोफ्तों अलाहाफिव